Radhe Radhe दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे और अच्छे होंगे, खुश होंगे अपने अपने घरों में सभी लोग। और बस सुबह से हम कोई भी वीडियो नहीं बनाए थे, अभी शाम का टाइम हो गया है, सोचे चलिए शाम को बनाते हैं वीडियो। फिर अभी बच्चे लोगों का बनाना है नाश्ता, शाम का टाइम हो गया है, फिर बनाएंगे खाना। तो चलिए नाश्ता बनाते हैं। तो चलिए वीडियो में कंटिन्यू रहिए। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट में बताइएगा जो भी अच्छा ख़राब लगता है। तो चलिए करते हैं काम स्टार्ट। और ये देखिए क्या हो गया, थोड़ा सा दूध चढ़ा के हम, और ये छोटा पतीला में था ना, थोड़ा सा दूध चढ़ा के उधर चले गए। ये देखिए अगर ज़रा सा हट जाइए तो क्या हालत होता है। सुबह में साफ़ किए थे गैस, अभी अब हमको फिर से साफ़ करना पड़ेगा। साफ़ कर लेते हैं, उसके बाद फिर बनाएंगे नाश्ता। और ये देखिए ये है बेसन, इसको छान लिए हैं, इसी का बनाएंगे अभी नाश्ता। तो इतना सा बेसन हमको नहीं चाहिए, तो थोड़ा सा अभी रख देते हैं इसको पहले, इसमें थोड़ा सा ही बेसन चाहिए हमको, क्योंकि अभी नाश्ता बन रहा है तो एक एक देंगे तो हो जाएगा बच्चे लोगों का।
तो इतना सा बेसन ले लिए हैं, दो चम्मच के करीब, बड़े चम्मच से, और दो चम्मच आटा मिलाए हैं, आधा बेसन आधा आटा। और थोड़ा सा डाले इसमें अजवाइन, थोड़ा सा कलौंजी और हल्का सा एक दो चुटकी भर हल्दी, नमक स्वाद के अनुसार। और ये मिर्च है, हरी मिर्च, इसको काट के डाल दिए हैं। और थोड़ा सा बड़े बड़े टुकड़ों में काटे हैं हरी मिर्च, ताकि बच्चे लोग आसानी से उसको निकाल के खा सकें, वरना मुंह में आ जाएगा तो बहुत तकलीफ़ होती है। उसके बाद ये प्याज को छोटे छोटे काट लिए हैं और ये टमाटर भी काट लिए हैं। और आप चाहे तो इसमें हरी सब्जियां कुछ भी मिला सकते हैं, गाजर वगैरह हो गया, गोभी वगैरह छोटा छोटा कट करके। और अभी इसमें डाल दिए थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा जीरा का पाउडर, भुना हुआ जीरा का पाउडर है ये। और बस इन सभी को मिला के अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको, बेसन और आटा। इसमें सूजी भी मिला सकते हैं। और देखिए इसका बैटर तैयार कर लिए हैं, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है और ज़्यादा पतला भी नहीं है। और सब्ज़ी है ना, नमक मिलाए हैं तो सब्ज़ी प्याज वगैरह भी पानी छोड़ेगा फिर। तो अभी देखिए ये सब स्टोव का स्टैंड सब निकाल के धोए थे दोपहर को, ये सारा सब लगा देते हैं पहले। और दूध चढ़ाए तो फिर गंदा हो गया तो फिर से अभी पोछे हैं। और बस इसका बना लेते हैं चीला। शाम के टाइम में एक एक चीला बस हो जाएगा बच्चे लोगों के लिए नाश्ते में। तो थोड़ा सा तेल लगा दिए हैं कढ़ाई में, और हम कढ़ाई में ही बना रहे हैं, तवे पे बना सकते हैं इसको। और बस देखिए ऐसे डाल के थोड़ा सा बैटर इसको फैला देंगे इसे हाथों की सहायता से। बस इसको पकने देंगे थोड़ा सा तेल डाल के, और बस ऐसे पलटा देंगे एक साइड का हो जाने से। और देखिए मेरा चीला बनकर हो गया है तैयार।
और ये ऐसे दही के साथ भी खा सकते हैं इसको, किसी चटनी के साथ, नहीं तो टोमेटो सॉस के साथ। ऐसे खाली भी खा सकते हैं अच्छा लगता है खाने में, शाम का नाश्ते में, सुबह का नाश्ते में। तो चलिए मेरा हो गया है तैयार गरम गरम देते हैं बच्चे सबको एक एक खाने के लिए। और chila बनकर मेरा तैयार हो गया है। दिखाते हैं कैसा कलर आया है एकदम नज़दीक से थोड़ा सा। ये देखिए chila, और ये एक chila खा लेंगे ना तो नाश्ता हो जाएगा और टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा लगता है। हम भी खाए थे थोड़ा सा। और इधर देखिए मेरा ये लास्ट वाला चढ़ा हुआ है और इधर हम चढ़ा दिए अपने लिए चाय। बच्चे लोगों को दे दिए हैं उधर, वो लोग अपना खा रहे हैं। और मेरा चाय भी हो जाएगा और हम एक कप ही बना रहे हैं अपने लिए, क्योंकि ये तो है नहीं, तो सिर्फ हम अपने लिए एक कप चाय बनाए हैं। और उधर देखिए साइड में चावल भी चढ़ा दिए हैं, क्योंकि खाना भी बनाना है हमको। तो आज रात के खाने में बनाएंगे चावल ही, और चावल के साथ एक नई चीज़ बनाएंगे। तेलुगु वालों का खाना है ये। ये देखिए इमली को थोड़ा सा चढ़ा दिए हैं गर्म होने के लिए पानी डाल के। ऐसे कच्चा ही इसको फुला के यूज कर सकते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा जल्दीबाजी था ना, पहले से नहीं भिगोए थे, तो इसको हल्का सा गर्म पानी में डाल के और बस देखिए अच्छे से मैश करके इसको, इसका पूरा पल्प निकाल लेंगे पूरा। और छन्नी की सहायता से इसको छान लेते हैं ताकि कुछ भी कचरा रहे तो उसमें नहीं जाए, सब छन्नी के ऊपर पे आ जाए। तो इमली का सारा पल्प निकाल लिया और उसमें पानी डाल देते हैं जितना सा पानी हमको चाहिए, क्योंकि गाढ़ा रहेगा तो खट्टा ज़्यादा हो जाएगा। और इसमें हल्दी और थोड़ा सा नमक डाल के इसको चढ़ा देते हैं। डालेंगे इसमें मिर्च का पाउडर। तो मिर्च का पाउडर मेरा ख़त्म हो गया था, तो ये नया पैकेट हम पहले इसको फाड़ के थोड़ा सा यूज करने के लिए रख लेते हैं। और ये जो बचेगा इसको पिन करके रख देंगे, क्योंकि ज़्यादा है ना ये, तो इसीलिए अभी सारा यूज़ करने के लिए नहीं निकालेंगे। और अब देखिए इसमें खौल गया है तो इसमें डाल दिए हैं मिर्च का पाउडर। और इधर उसके साथ बनाना है हमको आलू का भुजिया। चावल तो मेरा बन गया, तो आलू काट लेते हैं। और ये बनेगा इमली का पानी, चावल और आलू का भुजिया। तो आलू को छील के पहले यूज करेंगे उसको, क्योंकि ये छिलका अपना हल्का मोटा होने लगा है, तो ऐसे छिलका वाला अच्छा नहीं लगता है। तो इधर देखिए मेरा चारु खौल रहा है और इसको खौला लिए हैं अच्छे से धीमी आंच करके दस पंद्रह मिनट। अब इसको करेंगे तड़का। ये खौल चुका है अच्छे से, तो तड़के में डाल रहे हैं अजवाइन है थोड़ा सा और हल्का सा जीरा, थोड़ा सा राई का दाना, ये सब अच्छे से चटक जाए तो डालेंगे एक सूखा लाल मिर्च और उसके बाद इसको इसी से तड़का देंगे। और इसमें करी पत्ता सबसे इम्पोर्टेंट है, वो जाता है तो उससे अच्छा टेस्ट आएगा। थोड़ा सा चना का दाल, उड़द का दाल, ये सब डाल के आप इसमें तड़का दे सकते हैं, लेकिन करी पत्ता तो मेरे पास नहीं है तो हम इसी सबसे तड़का दे दिए। लहसुन भी इसमें डाल सकते हैं। और ये देखिए मेरा चारु बनकर हो गया है तैयार। और करी पत्ता रहने से इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है, क्योंकि इधर के खाने में ना करी पत्ता का अगर छौंका देंगे तो सबसे अच्छा टेस्ट देता है।
और इधर चारू तो बन गया मेरा, अब बना रहे हैं आलू का भुजिया, एकदम सादा सा, सिर्फ़ नमक, हल्दी और तेल डाले हैं इसमें। और लास्ट में अच्छे से पक जाने के बाद इसमें डाल देंगे लाल मिर्च का हल्का सा पाउडर, क्योंकि तड़के में भी हम नहीं डाले हैं लाल मिर्च। तो बस मेरा भुजिया बन ही गया है तो इसमें लाल मिर्च डाल दिए, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और बस गैस कर दिए हैं बंद। और चलिए खाना निकालते हैं अब। आज का मेरा रात का खाना यही है और इनके पापा को ना उतना ज़्यादा पसंद नहीं है, खाते हैं लेकिन उतना ज़्यादा पसंद नहीं है। और हम लोगों को ये सब खाना, यहाँ का तेलुगु वाला खाना बहुत ही पसंद आने लगा है, खाते हैं। तो बहुत दिनों के बाद देखिए बनाए हैं ये चारू चावल। ये सांभर में भी यही पानी यूज़ होता है, इमली का पानी। और ये खाने में भी tasty लगता है, जो लोग नहीं खाए हैं उनको नहीं पता, जो लोग खाते हैं उनको तो पता ही होगा। और ये देखिए मेरा खाना बनकर हो गया तैयार। आज का यही तेलुगु वालों का खाना है ये, इधर का साउथ का चावल, चारू और आलू का भुजिया। चलिए खाते हैं और बस आज का वीडियो यहीं तक रहेगा। और वीडियो अगर अच्छा लगा है और हमारा खाना अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और जो भी होता है कमेंट में बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, Radhe Radhe.